हिमाचर प्रदेश के जिला कांगडा में एक गाउं ऐसा है जहां बिना बुकंप आई ही मकान हिलने लगते हैं इसके कारण लोगों का सुक्चैन छिन चुका है हम बात कर रहे हैं फत्यपूर उपमंडल के मंडक शेतर की स्टॉन क्रेशर के चलते यहां सड़क से भारी भरकम लोडी ट्रक गुजरते हैं जिसे लोगों के घर हिलने लगते हैं इसी समस्या को लेकर मंडक शेतर के लोगों का एक प्रतिनीधी मंडल समाज सेवी रमेश कालिया की अगवाई में STM फत्यपूर से मिलने पहुंचा लेकिन STM की अनुपस्तिती के चलते प्रतिनीधी मंडल तैसीलदार से मिला और उन्हें ग्यापन सोंपा प्रतिनीधी अग्याव जाओ आए यह नाड़ जाने के नक्सान डावदाना है तैसके लोग मेरे पास आए हैं और काफी तिनों से पर्शान है पर्शानी को में सबवताब है क्रेचर लोगी कि भोगराओं पंचैत में क्रेचर लगा हुए है जो वहां से क्रेचर का जोई कि रास्ते से बहां से मांडबादपुर ओकर गुजरता है जिस इनके मकानों को खत्रा बना हुआ है वहां पर दूल मिट्टी तिन उड़ती है कि पर्या वार्म पर दूशित हो रहा है तो आज यह सभी जो था वो मेरे साथ जहां पे मानने उपमंडल दिकारी पतेपुर से मिलने आया हुगा है और अब हम इसको एक ग्यापन देने जा रहे हैं और हम जहां से मांग करेंगे कि जो रास्ता बोगना पंचयत में है अगर गाडियों वहीं से चले हमारे इस रास्ते से ना चले और आने वाले समय में अगर सरकार ने इसके उपर और प्रचाशे ने इस झाले झाले आने आने झाले साह़्जड आने दर बोगना आने रहे दो ता कि दाहरे प्यास的 बार और आने और और 4 झाले-ट इस वहीं से अपयवारे अगर से नाम इसको एक पाले सबस्द्दद्द्व एको उख़गे छ집 में अगर प्र भी हमें आने रह दो पाले है इसक